थाईलैंड बहुत सारे भारतीयों के लिए पसंदीदा टूरिस्ट स्पॉट है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक जानकारी देने वाली हूँ थाईलैंड के बारे में कि कैसे वहाँ भी दिवाली जैसा त्यौहार मनाया जाता है। देश भर में कार्तिक पूर्णिमा और देव दीपावली की धूम हमने देखी है। नदी किनारे किस तरह से घाटों पर दीप जलाते हैं और इसी तरह थाईलैंड में भी लॉय क्रथोंग को मनाया जाता है, जिसे थाईलैंड के नदी पर रोशनी के त्यौहार के रूप में जाना जाता है। क्या आप जानते हैं त्यौहार क्या है? मैं बताती हूँ। क्रेथोंग शब्द का मतलब एक छोटे से बर्तन या टोकरी से है और लॉय का अर्थ है तैरना। लोग झीलों, नदियों और दूसरे जो इस तरह की जगहें हैं वहाँ पर इकट्ठा होते हैं और फूलों से सजा हुए कार्डबोर्ड पर मोमबत्तियाँ और अगरबत्तियाँ रखते हैं और चंद्रमा को अर्घ देने के बाद उसे पानी में बहा देते हैं। दरअसल कार्तिक महीने में देव दीपावली के हमारे उत्सव के समान ही थाई लोग देव दिवाली मनाते हैं, जिसे लॉय क्रथोंग के नाम से जाना जाता है। संस्कृति से समृद्ध थाईलैंड के लोग ईश्वर में आस्था रखते हैं। हर कार्यस्थल और घर में भगवान गणेश और विष्णु की मूर्ति होती है। वो भारत की तरह देवताओं की पूजा करते हैं, जिसमें ब्रह्मा, विष्णु, महेश, गणेश और बुद्ध शामिल है। आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइए।